जो लोग सरकारी नौकरी की तैयारी करते हैं या फिर किसी अन्य प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी करते हैं तो हम उनके लिए लाए हैं बीस बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि आने वाले परीक्षाओं में पूछे जा सकते हैं। इसलिए वीडियो को अंत तक अवश्य देखें और किसी सवाल का जवाब जानते हैं तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। आपका सवाल है, मानव का मस्तिष्क लगभग कितने ग्राम का होता है? आपका ऑप्शन है 1350 ग्राम, बी 1230 ग्राम, सी 1100 ग्राम, डी 1500 ग्राम। आपका सही जवाब होगा 1350 ग्राम। आपका सवाल है, टीपू सुल्तान अंग्रेजों के साथ युद्ध में कब मारे गए थे? आपका ऑप्शन है 1857 ईस्वी में, बी 1799 ईस्वी में, सी 1793 ईस्वी में, डी 1769 ईस्वी में। आपका सही जवाब होगा बी 1799 ईस्वी में। आपका सवाल है, किसकी समाधि के कारण नांदेड़ गुरुद्वारा सिखों द्वारा पवित्र माना जाता है? आपका ऑप्शन है ए गुरुवार रामदास, बी गुरुवार अंगद, सी गुरुवार अर्जुन देव, डी गुरुवार गोविंद सिंह। आपका सही जवाब होगा डी गुरुवार गोविंद सिंह। आपका सवाल है, महाराजा रणजीत सिंह के उत्तराधिकारी कौन थे? आपका ऑप्शन है A Hari Singh Nalwa, B Kharak Singh, C Sher Singh, D Naunihal Singh. आपका सही जवाब होगा बी खड़क सिंह। आपका सवाल है, किसके शासनकाल में ब्लैक होल दुर्घटना घटित हुई थी? आपका ऑप्शन है A Alivardi Khan, B Mir Jafar, C Sirajuddaula, D Mir Qasim. आपका सही जवाब होगा सी सिराजुद्दौला। रोजाना ऐसी ही वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिए। आपका सवाल है, 1857 में अंग्रेजी साम्राज्य के विरुद्ध पंजाब में किसने सशस्त्र विद्रोह किया? आपका ऑप्शन है ए सैनिकों ने, बी नामधारी सिखों ने, बी अकाली सिखों ने, डी निरंकारी सिखों ने।
आपका सही जवाब होगा डी निरंकारी सिखों ने। आपका सवाल है, बिहार में एक हजार आठ सौ सत्तावन की क्रांति के नेता कुंवर सिंह का देहांत कब हुआ? आपका ऑप्शन है ए दस अप्रैल अठारह सौ अट्ठावन, बी सत्रह जून अठारह सौ अट्ठावन, सी नौ मई अठारह सौ अट्ठावन, डी बीस जून अठारह सौ अट्ठावन। आपका सही जवाब होगा सी नौ मई अठारह सौ अट्ठावन। आपका सवाल है, किस प्रख्यात भारतीय इतिहासकार ने एक हजार आठ सौ सत्तावन की क्रांति को क्रांति नहीं माना है? आपका ऑप्शन है A Tarachand, B S N Sen, C R C Majumdar, D Savarkar. आपका सही जवाब होगा सी आर सी मजूमदार। आपका सवाल है, एक हजार आठ सौ सत्तावन के विद्रोह को किस कवि ने देखा था? आपका ऑप्शन है A Mir Taqi Mir, B Zaik, C Mirza Ghalib, D Iqbal. आपका सही जवाब होगा सी मिर्जा गालिब। आपका सवाल है, प्रथम भारतीय डाक टिकट कहाँ छापा गया? आपका ऑप्शन है A Delhi, B Kolkata, C Mumbai, D Bihar. आपका सही जवाब होगा बी कोलकाता। रोजाना ऐसी ही वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिए। आपका सवाल है, भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव कौन सा है? आपका ऑप्शन है ए शार्क मछली, बी रानी मछली, सी गरनाई मछली, डी गंगा डॉल्फिन। आपका सही जवाब होगा डी गंगा डॉल्फिन। आपका सवाल है, किस फल को खाने से दांत साफ हो जाते हैं? आपका ऑप्शन है ए आम को, बी नारियल को, सी पपीते को, डी अनानास को। आपका सही जवाब होगा सी पपीते को। आपका सवाल है, मानव शरीर की सबसे बड़ी हड्डी कौन सी है? आपका ऑप्शन है ए कान की हड्डी, बी जांघों की हड्डी, सी हाथ की हड्डी, डी रीढ़ की हड्डी।
आपका सही जवाब होगा बी जांघों की हड्डी। आपका सवाल है, चोरा चोरी कांड कहां पर हुआ था? आपका ऑप्शन है A Indore, B Punjab, C Gorakhpur, D Samastipur. आपका सही जवाब होगा सी गोरखपुर। आपका सवाल है, भारतीय मौसम विज्ञान संस्थान कहाँ स्थित है? आपका ऑप्शन है A Madhya Pradesh, B Mumbai, C Gujarat, D New Delhi. आपका सही जवाब होगा डी नई दिल्ली। रोजाना ऐसी ही वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिए। आपका सवाल है, भारत का दूसरा ताजमहल किसे कहा जाता है? आपका ऑप्शन है ए लाल किले को, बी जंतर मंतर को, सी जामा मस्जिद को, डी बीबी के मकबरे को। आपका सही जवाब होगा डी बीबी के मकबरे को। आपका सवाल है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना कब हुई? आपका ऑप्शन है ए सन 1935 में, बी सन 1930 में, सी सन 1940 में, डी सन 1945 में। आपका सही जवाब होगा ए सन 1935 में। आपका सवाल है, किस देश में कुत्ते की पूजा की जाती है? आपका ऑप्शन है ए कांगो में, बी नॉर्वे में, सी नेपाल में, डी वेटिकन सिटी में। आपका सही जवाब होगा सी नेपाल में। आपका सवाल है, समुंदर का राजा किसे माना जाता है? आपका ऑप्शन है ए डॉल्फिन को, बी मेंढक को, सी सांप को, डी मगरमच्छ को। आपका सही जवाब होगा डी मगरमच्छ को। आपका सवाल है, कौन सी सब्जी खाने से खून साफ होता है? आपका ऑप्शन है ए बैगन, बी लौकी, सी आलू, डी करेला।
आपका सही जवाब होगा डी करेला। रोजाना ऐसी ही वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिए। अब यह सवाल आपके लिए, आप सभी लोग इसका जवाब कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। आपका सवाल है, विश्व का ऐसा कौन देश है जहां मच्छर नहीं पाए जाते हैं? आपका ऑप्शन है A Bharat, B America, C France, D Italy. आपका सही जवाब क्या होगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।